मेरे पति अक्सर ही अपने काम से शहर चले जाया करते थे, जिस वजह से कई बार मैं अकेली रह जाती थी। आज भी मैं अपने कमरे में अकेली थी और बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से चारों तरफ घना अंधेरा छाया हुआ था। मैं चुपचाप अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके सोने के लिए लेट गई। अभी करीब एक घंटा बीता ही होगा कि तभी मुझे अचानक से एक अजीब सी आवाज़ सुनाई दी। वह आवाज़ कुछ ऐसी थी जिसे सुनकर लग रहा था कि जैसे कोई मेरे दरवाजे के लॉक को किसी चाबी से खोलने की कोशिश कर रहा हो। ये सुनकर मैं बुरी तरह से डर गई, लेकिन अंधेरे की वजह से मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। थोड़ी देर में मेरे कमरे का दरवाज़ा खुल गया। मैं समझ गई कि मेरे पति शहर से वापस आ गए हैं, क्योंकि उनके पास भी एक एक्स्ट्रा चाबी रहती है। मैं जैसे ही उनसे पूछने वाली थी कि आज तो आप वापस आने वाले नहीं थे, कि तभी अचानक से बाहर बिजली कड़की और उस बिजली की रोशनी में सामने खड़ा हुआ जो शख्स मुझे दिखाई दिया, उसे देखकर तो मेरे पैरों तले की ज़मीन ही निकल गई, क्योंकि वह और कोई नहीं बल्कि मेरे ससुर जी थे, जो कि पूरी तरह से बारिश में भीगे हुए थे। और उस वक्त वह जिस तरह की स्थिति में मेरे सामने खड़े थे, ऐसी स्थिति में सिर्फ एक पत्नी ही अपने पति को देख सकती थी। उन्हें ऐसी हालत में देख न सिर्फ मैं शर्मिंदगी से भर गई, बल्कि बुरी तरह से घबरा भी गई। लेकिन इससे पहले कि मैं उनसे कुछ भी पूछ पाती, वह इतनी तेज़ी से मेरी तरफ आगे बढ़े कि मुझे ना तो उनसे कुछ पूछने का मौका मिला और ना ही किसी और को पुकारने का। और फिर उसके बाद तो जो हुआ वह किसी तूफान से कम नहीं था। सब कुछ बिखर चुका था। उन्होंने एक झटके में ही मेरी साड़ी, मैं उनसे गुहार लगा रही थी, लेकिन वह सुनने को तैयार ही नहीं थे। इस सब के बीच जब मैंने ज़मीन पर नज़र डाली तो वहाँ वह सारे कपड़े पड़े हुए थे जो कुछ देर पहले मैं पहनकर आराम से सो रही थी। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि अब मेरे साथ ये क्या होने वाला है। इसके बाद उन्होंने जो किया, मैं दर्द से भर गई। मेरी चीखें पूरे कमरे में गूंज रही थीं, लेकिन उन्हें सुनने वाला कोई भी नहीं था, क्योंकि बाहर तेज़ बारिश और बिजली की कड़क की आवाज़ से मेरी आवाज़ किसी को सुनाई ही नहीं दे रही थी। मेरा नाम मीना है। मैं बस दो महीने बाद ही अठारह साल की होने वाली हूँ। मुझे खुद के अट्ठारह साल के होने का बेसब्री से इंतज़ार है, क्योंकि मैं जैसे ही अठारह साल की हो जाऊंगी मेरा गौना हो जाएगा।
अगर आप नहीं जानते तो मैं बता दूं कि गौना किसे कहते हैं। दरअसल हम लड़कियों की शादी बचपन में ही कर दी जाती है, लेकिन हमें हमारे पतियों के साथ विदा तब ही किया जाता है जब हम 18 साल के हो जाते हैं। ये चलन बहुत पहले से चला आ रहा है और जिसे गौना के नाम से ही जानते हैं। मैं एक गरीब परिवार में जन्मी थी। मेरे दो भाई और चार बहनें हैं, जिनमें सबसे बड़ी मैं ही हूँ। मैंने हमेशा से बहुत ही ज़्यादा गरीबी की मार झेली है, लेकिन मेरी माँ मुझे हमेशा कहती कि तेरी शादी जिससे हुई है वह हम लोगों से ज़्यादा पैसे वाला है और अब तो वह कुछ काम धंधा भी करने लगा है, बिल्कुल शहरी बाबू जैसा बन गया है। मेरी माँ मुझे कहती कि जब वह मेरा गौना कर देगी तो मेरी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। मैं भी अपने पति के साथ बिताई जाने वाली ज़िंदगी के बारे में सोच सोच कर खूब खुश होती रहती। मेरी कई सहेलियों का भी गौना हो चुका है और जब भी वह अपने पीहर से लौटकर यहाँ आती तो उनका साज श्रृंगार, उनके गहने और उनके चेहरे पर अपने पिया से मिलन की खुशी देखकर मैं फूली ना समाती और मुझे भी अपने पिया से मिलने का जो इंतज़ार है वह और ज़्यादा टीस देने लगता। मैं जैसे तैसे करके एक एक दिन गिन कर काट रही थी, लेकिन दिन थे कि जैसे कट ही नहीं रहे थे। इधर मैं अपने गौने की वजह से एक एक दिन बेचैनी और खुशी से काट रही थी, लेकिन उधर मेरे बापू हद से ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे थे। जब मैंने इसकी वजह माँ से पूछी तो वह कहने लगी कि अब अगर तेरा गौना करेंगे तो तुझे ढेर सारी चीज़ों को देकर विदा भी तो करना पड़ेगा और फिर जब लड़के वाले आएंगे तो उनके हाथ में भी तो कुछ दान दक्षिणा रखनी पड़ेगी। इसके अलावा उन्होंने जिन भी चीज़ों की मांग की है वह भी हमें उन्हें देना होगा। लेकिन इस वक्त तेरे बापू की मजदूरी कुछ ज़्यादा अच्छी चल नहीं रही है, बस इसी वजह से वह थोड़ा परेशान रहते हैं। माँ की ये बात सुनकर मैं खुद भी बहुत दुखी हो गई। मैंने माँ से कहा, तो फिर मुझे अभी विदा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरी वजह से मेरे बापू इतना ज़्यादा परेशान रहें। जहाँ मैंने इतना इंतज़ार किया है वहाँ और कुछ महीने सही, जब ठीक ठाक पैसे हो जाएं उसके बाद ही मुझे विदा किया जाए। इस पर माँ ने कहा कि अरे तू तो पागल है, तुझे इन सब चीज़ों की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जवान बिटिया को आखिर कब तक हम अपने घर बिठा कर रखेंगे, विदा तो हमें करना ही है ना, तो इसीलिए अब जो सही समय है उसी पर विदा कर दिया जाएगा। और रही बात इंतज़ाम की, तो वह हम मिलकर कहीं ना कहीं से कर ही लेंगे। इधर मैं भी अपने गौने की तैयारी करने लगी थी। मुझे खूब सारी चीज़ें बनानी आती थी, जिस वजह से मैंने बहुत ही सुंदर सुंदर डलिया हाथों से बुनकर तैयार कर ली। उसके अलावा अच्छे अच्छे बिछौनों पर मैंने बहुत ही सुंदर कढ़ाई से सजावट की और उसके अलावा जिन मटकों में मेरे ससुराल खाने पीने का सामान जाने वाला था उन पर भी बहुत ही अच्छी कलाकारी करके।
उन्हें सजा लिया था। मेरे पति का नाम माँ ने मुझे बिना बताया था। मेरे पास इतने पैसे तो नहीं थे कि मैं उनके लिए कुछ उपहार ले सकती, इसीलिए मैंने एक सुंदर से रूमाल पर अपने पति का नाम काट कर रख लिया ताकि जब मैं उन्हें पहली बार मिलूं तो उन्हें वह उपहार स्वरूप दे सकूं। बापू ने भी पैसों का इंतज़ाम कर लिया था, इसीलिए सारी तैयारी करने के बाद वह मेरे ससुराल मेरे गौने के लिए बात करने चले गए। लेकिन जब वह लौट कर आए तो ना जाने क्यों बापू बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे थे। दरवाजे की ओट से खड़े होकर मैं अपने माँ और बापू की बातें सुनने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। जब माँ अंदर आई तो मैंने उनसे पूछा कि आखिर हुआ क्या है, मेरे ससुराल वालों ने क्या कहा? तो माँ ने कहा कि वह लोग तुझे दो हफ्ते के बाद लेने आएंगे, अभी वहाँ कुछ ज़रूरी काम है जिस वजह से वह कल नहीं आ सकते। मैंने माँ से कहा कि लेकिन बापू तो मुझे बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे हैं। इस पर माँ ने कहा कि अरे तेरे बापू को तो छोटी छोटी बातों पर परेशान होने की आदत सी हो गई है, इतनी बड़ी कोई बात भी नहीं है जितना वह परेशान हो रहे हैं। दरअसल उन्होंने कहा है कि वह तुझे लेने के लिए थोड़े ज़्यादा लोगों को लेकर आएंगे। तो बस इतनी सी बात सुनकर तेरे बापू घबरा गए कि इतने सारे लोगों के खाने पीने का इंतज़ाम कैसे किया जाएगा। लेकिन तू फिक्र मत कर, मैंने उन्हें समझा दिया है और सब कुछ अच्छे से हो जाएगा। माँ की ये बात सुनकर मैं भी बेफिक्र हो गई कि चलो अब बस दो हफ्ते की बात और है। जैसे तैसे दो हफ्ते बीते और फिर सुबह सुबह तड़के ही कुछ लोग बैलगाड़ी में बैठकर मुझे लेने के लिए आ गए और मेरी विदाई की तैयारियां शुरू हो गईं। मेरे माँ बाप बहुत ही ज़्यादा उदास थे और मेरी माँ तो बहुत रो रही थी। मैं खुद भी बहुत रो रही थी। भले ही एक तरफ मुझे अपने पति से मिलने की खुशी थी, लेकिन अपने माता पिता से बिछड़ने का गम भी था। और मेरे छोटे भाई बहन वह तो बेचारे मुझसे बार बार चिपक चिपक कर रो रहे थे। मैंने उनसे कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं बहुत जल्द ही तुम लोगों से दोबारा मिलने आऊँगी। उसके बाद मैं विदा होकर अपने ससुराल पहुंच गई। अभी तक मैंने अपने पति को नहीं देखा था। मुझे लेने मेरे ससुर जी ही आए थे, जो बहुत ही लंबे चौड़े कद काठी के और काफ़ी जवान दिखते थे। उन्हें देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि उनके चार बच्चे हैं। घूंघट की आड़ से बैलगाड़ी से उतरकर जब मैंने सामने नज़र डाली तो मेरी आंखों के सामने बड़ी ही खूबसूरत हवेली थी, जिसे देखकर तो मेरी आंखें चौंधिया गईं। खुशी के मारे मेरे तो पांव ज़मीन पर ही नहीं टिक रहे थे। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि मुझ जैसी गरीब लड़की की किस्मत इतनी तेज़ है कि मेरी शादी इतने अमीर परिवार में हुई है। माँ ने मुझे अब तक जितना भी बताया था ये तो उससे कहीं गुना ज़्यादा निकला। मेरे गांव में जो ज़मींदार की हवेली थी उसे देखकर ही मैं जब तब माँ से कहती थी कि कभी वह मुझे भी ज़मींदार की हवेली पर ले चले, कम से कम मैं भी तो अंदर से जाकर एक बार देखूं कि हवेली दिखने में कैसी लगती है। लेकिन मुझे क्या पता था कि ज़मींदार की हवेली से भी ज़्यादा बड़ी हवेली एक दिन मेरा इंतज़ार खुद ही कर रही होगी और मेरा वहाँ पर स्वागत होगा। थोड़ी ही देर के बाद मेरी सास मेरे स्वागत सत्कार के लिए आ गईं, लेकिन मेरी नज़रें जिसे ढूंढ रही थीं वह मुझे अभी तक कहीं भी दिखाई ही नहीं दे रहे थे। थोड़ी ही देर के बाद जब सारी रस्में पूरी हो गईं तो मुझे अंदर ले जाया जाने लगा। मैं अंदर से हवेली देखने के लिए बहुत ही बेताब हो रही थी, लेकिन तभी अचानक हवेली के बाहर ही बने हुए एक बड़े से कमरे की तरफ मेरी सास ने मेरे कदमों को मोड़ दिया। ये देखकर मैं बड़ी हैरान और परेशान हुई कि आखिर ये लोग मुझे इस कमरे में लेकर क्यों आए हैं। शायद मेरी सास मेरे मन में चल रही इस व्यथा को समझ गई और वह मुझे खुद ही बोली कि बहू, दरअसल विनय का कमरा यही है। उसने अपनी पसंद से हवेली के बाहर अपना कमरा बनवाया है, तो जब तुम्हारा पति यहाँ रहेगा तो तुम्हें भी तो यहीं रहना पड़ेगा। उसे खुली जगह पसंद है, बस इसी वजह से वह हवेली के बाहर रहता है। अपनी सास की बात सुनकर मुझे तसल्ली हुई और मन में सोचा कि जब मेरे पति की इसी में खुशी है तो मैं भी इस सब में ही खुश रहूँगी। जब मैं कमरे के अंदर पहुँची तो वह कमरा भी बहुत ही खूबसूरत था। ऐसा कमरा तो अभी तक मैंने सिर्फ फिल्मों में ही देखा था। सब कुछ बहुत अच्छे से सजाया गया था। मुझे मेरी सुहाग सेज पर बिठा दिया गया और सभी लोग कमरे से बाहर चले गए। मैं बेसब्री से अपने पति का इंतज़ार करने लगी, क्योंकि आज पहली बार मैं अपने पति को देखने वाली थी। मैंने तुरंत ही जल्दी से अपने बक्से से वह रूमाल निकाला जिस पर मैंने अपने पति का नाम काढ़ा था। मैंने सोचा कि जब वह आएंगे तो मैं उन्हें ये उपहार में दूंगी। अपने पति का इंतज़ार करते करते मुझे रात हो गई, लेकिन न जाने क्यों पर वह नहीं आए, जिस वजह से मैं बहुत थक चुकी थी और चुपचाप लेट गई और न जाने कब मेरी आंख लग गई। तभी रात को मुझे कुछ शोर सुनाई दिया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बाहर से ये किस चीज़ का शोर आ रहा है। ऐसा लग रहा था जैसे कोई बहुत तेज़ तेज़ चिल्ला रहा है, पर कौन ये समझ नहीं आ रहा था। थोड़ी देर के बाद मेरी सास कमरे में आई और मुझे खाना देकर चली गई, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं हो पाई कि मैं उनसे पूछ सकूं कि मेरे पति अभी तक आए क्यों नहीं। खैर, मैंने सोचा कि जहां मैंने इतने दिन इंतज़ार किया वहां कुछ घंटे और सही। खाना खाने के बाद मैं एक बार फिर से लेट कर आराम करने लगी। शायद कुछ घंटे ही बीते होंगे कि तभी फिर से मुझे बहुत तेज़ तेज़ शोर सुनाई देने लगा। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ हो क्या रहा है।
अभी मैं समझने की कोशिश कर ही रही थी कि तभी अचानक मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और कमरे में कोई आया। जब मैंने घूंघट की आड़ से उस इंसान को देखा तो मेरे पूरे शरीर में बिजली सी दौड़ गई, क्योंकि सामने खड़ा इंसान दिखने में किसी फिल्मी हीरो की तरह था, जो बहुत ही खूबसूरत था, जिसे देख मेरा मन गुदगुदी से भर चुका था। वह इंसान कमरे के अंदर आया और उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। इसके बाद वो ना जाने किस सोच में पड़ गया और चुपचाप खड़े हो गए। मैंने सोचा कि शायद जिस तरह से मैं घबरा रही हूँ, ये भी घबरा रहे हैं, इसीलिए मैंने खुद से ही हिम्मत करके उनसे कहा, जी आप? तो उन्होंने कहा कि मैं विनय। उनके मुंह से ये नाम सुनकर तो मेरी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरा पति इतना सुंदर होगा। आज तो मैं खुद को इस दुनिया की सबसे भाग्यशाली लड़की समझ रही थी। मैं तुरंत ही बिस्तर की एक साइड में खिसक गई, जिसे देखकर मेरे पति समझ गए कि मैं चाहती हूँ कि वह मेरे पास आकर बैठें, लेकिन न जाने क्यों वह मेरे पास नहीं आए। लेकिन उन्होंने मुझसे पूछा कि तुमने खाना खा लिया? मैंने हाँ में सिर हिला दिया। इसके बाद मैं खुद ही उठकर उनके पास गई और उनकी तरफ वह रूमाल बढ़ा दिया। उन्होंने जब उस रूमाल पर अपना नाम लिखा देखा तो बहुत ही धीमी सी मुस्कान दी और मुझे शुक्रिया कहा। इसके बाद मेरे पति ने मुझसे कहा कि देखो मीना, तुम आराम से लेट कर सो जाओ और मैं भी इधर नीचे चटाई पर सो जाऊंगा। मैंने उनसे कहा कि लेकिन आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो मेरे पति कहने लगे कि देखो, मैं तुमसे जैसा कहता हूँ चुपचाप वैसा ही करो, मुझसे सवाल जवाब मत करो। उनकी इस बात से मुझे बहुत ठेस पहुंची। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे पति आखिर इस तरह का व्यवहार क्यों कर रहे हैं। मैंने विनय से कहा कि क्या मुझसे कोई गलती हो गई है? तो उन्होंने कहा कि देखो, इस वक्त मैं बहुत परेशान हूँ, इसीलिए मुझसे कोई भी सवाल जवाब मत करो और मैं जैसा कह रहा हूँ वैसा करो। मैंने कहा ठीक है, लेकिन आप ऊपर बेड पर लेट जाइए, नीचे चटाई पर मैं सो जाऊंगी। मेरे पति ने मेरी ये बात मान ली और उसके बाद हम दोनों अपनी अपनी जगह पर लेट कर सो गए। लेकिन मेरी आंखों से आंसू आ रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे पति मेरे साथ इस तरह का व्यवहार क्यों कर रहे हैं। अभी कुछ देर पहले मैं कितनी खुश थी, सब कुछ कितना अच्छा लग रहा था, लेकिन ये अचानक न जाने क्या हो गया। कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे घर इन लोगों की आओ भगत में कोई कमी रह गई हो और बस इसी वजह से बाहर किसी बात पर कहा सुनी हुई हो, जिससे इतना शोर आ रहा था और मेरे पति का मूड खराब हो गया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। यही सब सोचते सोचते मैं सो गई। जब सुबह मेरी आंख खुली तो मेरे पति कमरे में नहीं थे।
सुबह जब मैं नहा धोकर तैयार हुई, उसके बाद मेरी सास मेरे कमरे में आई। मुझे लगा कि अब मुझसे सारी खाने पीने की रस्में करवाई जाएंगी, लेकिन मेरी सास ने मुझे कुछ साड़ियाँ दी और मुझसे कहा कि मुझे इस घर में काम करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर में पहले से ही ढेर सारे नौकर लगे हुए हैं, इसीलिए मैं आराम से अपने इस कमरे में रहूं और जब कभी अगर मेरा मन बाहर घूमने का हो तो मैं उनकी नौकरानी इमली से कह दूं, वह मुझे बैलगाड़ी में बिठाकर बाहर घुमा लाया करेगी। इतना कहकर मेरी सास कमरे से चली गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ पर ये सब हो क्या रहा है। धीरे धीरे दिन यूं ही बीतने लगे। मेरे पति हर रात कमरे में आते और मुझे बिना कुछ कहे बस पूरी रात मेरे कमरे में बिताने के बाद सुबह उठकर चले जाते। एक दिन हिम्मत करके मैंने उनसे कहा कि आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो विनय ने कहा कि देखो, मैं ये चाहता हूँ कि हम इतने साल अलग रहे, अब एकदम से मैं इस तरह से अपने रिश्ते को शुरू नहीं कर सकता। कम से कम पहले हमें एक दूसरे के बारे में सब चीज़ें अच्छे से जाननी चाहिए, समझनी चाहिए, उसके बाद ही हमें अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहिए। मैंने कहा तो जानने समझने के लिए बातचीत तो करनी पड़ेगी ना, पर आप तो मुझसे बात ही नहीं करते हैं। मेरी इस बात पर मेरे पति धीरे से मुस्कुरा दिए और बोले कि तुम बहुत ही तेज़ हो। उस दिन के बाद से मेरे और मेरे पति के बीच में थोड़ी सी चीज़ें सुधरने लगी। मैं उनके कुछ एक काम भी कर दिया करती थी, जैसे कभी उनकी शर्ट में बटन लगाना, उनके कपड़ों को प्रेस करना, उनके कपड़ों को धोना, जबकि वह मुझे बार बार मना करते कि मैं उनके लिए ये सब ना करूं, लेकिन फिर भी मैं ज़बरदस्ती करती क्योंकि मैं उनके दिल में जगह बनाना चाहती थी। मेरे पति ने बताया कि वह अपने काम के सिलसिले में शहर भी जाते रहते हैं, इसीलिए कभी अगर ऐसा हो कि वह वापस लौटकर रात में कमरे में ना आए तो मैं परेशान ना हूँ। एक दिन ना जाने कैसे लेकिन मेरे पति दिन में मेरे कमरे में आ गए। वैसे तो वह आज तक कभी भी दिन में कमरे में नहीं आए थे, लेकिन उस दिन पता नहीं कैसे लेकिन वह दिन में आए। उस वक्त मैं एक डायरी पर अपने टूटे फूटे शब्दों में छोटी सी कविता लिख रही थी। दरअसल मुझे बचपन से ही किस्से कहानी लिखने का शौक़ है, लेकिन क्योंकि गरीबी की वजह से मैं बहुत ज़्यादा पढ़ लिख नहीं पाई, इसीलिए मुझे जो जैसा लिखना आता था बस मैं वैसा ही लिखती थी। ये करते हुए जब मेरे पति ने मुझे देखा तो वह एकदम से दंग रह गए। मैंने उनसे वह डायरी छुपाने की कोशिश की, लेकिन वह माने ही नहीं और फिर उन्होंने जब मेरा लिखा हुआ देखा तो मेरी बहुत तारीफ़ करने लगे, लेकिन मुझसे बोले कि मैंने इतना गलत क्यों लिख रखा है। तो मैंने बताया कि दरअसल मैं बहुत ज़्यादा पढ़ लिख नहीं पाई। मेरे पति ने कहा तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा।
अपने पति की ये बात सुनकर मैं बहुत खुश हो गई। उन्होंने कहा कि उन्हें भी लिखने का शौक़ है। उसके बाद उन्होंने मुझे कहीं से अपनी ढेर सारी डायरियाँ लाकर दिखाईं, जिनमें उन्होंने न जाने कितना कुछ लिख रखा था, जिसे देखकर तो मैं बहुत ही खुश हो गई। मैंने उनसे कहा कि आप ये सब इसी कमरे में क्यों नहीं रखते? मेरा वैसे भी दिन भर समय पास ही नहीं होता, तो मैं आपकी लिखी हुई इन सारी कहानियों को पढ़ूँगी। इस बात पर मेरे पति खुश हो गए, बोले क्या सच में तुम मेरी लिखी हुई कहानियों को पढ़ोगी? मैंने कहा हाँ बिल्कुल, क्योंकि मुझे किस्से कहानी पढ़ने का बहुत शौक़ है। इन सब चीज़ों से धीरे धीरे मेरे और मेरे पति के बीच की दूरियाँ मिटने लगी। एक दिन मेरे पति विनय मुझसे बोले कि तुम कहती थी ना कि तुम बोर होती हो, तो चलो आज मैं तुम्हें अपने बागों की तरफ घुमा के लाता हूँ, लेकिन तुम एक पुरानी साड़ी पहन लो और ऊपर से शॉल डाल लेना, और मैं भी गमछे से अपना चेहरा लपेट कर ही चलूँगा। मैंने उनकी इस बात से हैरानी से उनकी तरफ देखा तो वह कहने लगे कि दरअसल अगर पिताजी को पता चला कि मैं अकेले ही तुम्हें बागों की तरफ घुमाने ले गया तो वह बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगे, इसीलिए हमें छुपकर ही जाना होगा। छुपने की बात पर तो मैं बहुत ज़्यादा उत्साहित हो गई। इस तरह से तो मैं अक्सर अपने घर पर भी किया करती थी, जब भी मुझे बागों में आम तोड़ने जाना होता था। इसके बाद हम दोनों पति पत्नी भेष बदल कर चुपचाप सबकी नज़रों से बचते हुए हवेली से बाहर चले गए। इतने समय के बाद बाहर निकलकर बाहर की ताज़ी हवा खाने के बाद मुझे बहुत ही सुकून महसूस हो रहा था। मैंने अपने पति को धन्यवाद दिया कि वह मुझे इस खुली हवा में बाहर लेकर आए, क्योंकि मैं इसके लिए न जाने कब से तरस रही थी। वह कहने लगे कि उन्हें भी इतनी शांत और हरी भरी जगह में बैठना बहुत ज़्यादा पसंद है। थोड़ी देर मैं विनय के पास ही बैठी रही, तभी अचानक से विनय ने बांसुरी बजाना शुरू कर दिया। वह इतनी अच्छी बांसुरी बजा रहे थे कि मैं उसमें डूबती ही चली गई और न जाने कब मैंने अपना सर उनके कंधे पर रख दिया। जब उन्होंने बांसुरी बजाना बंद किया तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैं एक बहुत ही खूबसूरत सपने से बाहर आई हूँ। मैंने कहा कि आप तो बहुत ही अच्छी बांसुरी बजाते हैं। विनय ने कहा, क्या सच में तुम्हें मेरी बांसुरी पसंद आई? मैंने कहा हाँ, इतनी सुरीली बांसुरी तो मैंने आज तक कभी किसी की नहीं सुनी, लेकिन आप हर रोज़ क्यों नहीं बजाते? मैंने आज आपको पहली बार इसे बजाते सुना। इस पर विनय थोड़ा उदास हो गए, कहने लगे क्योंकि घर में किसी को भी मेरी बांसुरी बजाना पसंद नहीं है। मैंने कहा लेकिन क्यों, आप तो कितना अच्छा बजाते हैं। विनय ने कहा तो फिर ठीक है, अब जब भी मेरा बांसुरी बजाने का मन करेगा तो तुम मेरी बांसुरी सुनोगी? मैंने कहा बिल्कुल।
विनय ने कहा, मेरा अभी तक कोई भी अच्छा दोस्त नहीं था, लेकिन मुझे तुम्हारे रूप में एक अच्छा दोस्त मिल गया। अपने पति के मुंह से ये बात सुनकर मैं बहुत खुश हो गई। मैं भगवान का शुक्र अदा करने लगी कि चलो कम से कम धीरे धीरे ही सही, लेकिन मैं अपने पति के दिल में अपने लिए जगह बनाने में कामयाब तो हो रही हूँ। दो दिन के बाद ही रात को अचानक मुझे फिर से वैसा ही शोर सुनाई दिया जैसा पहले दिन सुनाई दे रहा था। लेकिन आज मुझे इतना समझ आ रहा था कि ये जो कोई भी चिल्ला रहा है वह और कोई नहीं बल्कि मेरे ससुर जी ही हैं। लेकिन वह ना जाने किस पर चिल्ला रहे थे, लेकिन वह क्या कह रहे थे वह मुझे समझ नहीं आ रहा था। उस दिन जब मेरे पति आए तो उनका चेहरा बहुत ही उदास था। मैंने उनसे उस दिन अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए बात करने की सोची, लेकिन वह मुझसे कहने लगे कि वह अभी ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते। इतना कहकर वह मुंह फेर कर लेट गए और इधर मैं समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ऐसी क्या बात है कि मेरे पति मुझ में बिल्कुल भी रुचि नहीं ले रहे हैं। उस दिन के बाद से करीब दो हफ्ते तक विनय मेरे कमरे में नहीं आए। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था कि विनय इतने दिन तक आए ही ना हो। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे पति ना जाने कहाँ चले गए। इधर मेरे कमरे में मुझे इमली खाना देने के लिए आई थी, लेकिन वह भी मुझे इस बात का कुछ ठीक से जवाब नहीं दे रही थी। मैंने सोचा कि मैं बाहर और जो नौकर हैं उनमें से किसी से पूछने की कोशिश करती हूँ। इसीलिए मैंने उस दिन अपने कमरे का दरवाज़ा पहली बार खुद से धीरे से खोला और बाहर झांकने की कोशिश करने लगी। लेकिन मैं डर डर के झांक रही थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे ससुराल वालों में से कोई भी मुझे ऐसा करते देख ले, वरना न जाने कितना बड़ा बवाल हो जाता। इधर मैं इस मौके की तलाश में थी कि कोई नौकर मेरे कमरे के बाहर से गुजरे और मैं उससे विनय के बारे में पूछूं कि तभी अचानक मैंने सामने जो देखा उससे मेरे होश उड़ गए। मैंने सामने के कमरे की बालकनी में विनय को खड़े हुए देखा। इसका मतलब विनय शहर नहीं गए हुए थे, वह यहीं हवेली में हैं। लेकिन फिर वह मुझसे मिलने क्यों नहीं आ रहे? मेरे दिमाग में एक साथ न जाने कितने सारे सवाल आने लगे। अब मुझे जरा सा भी इंतज़ार नहीं हो रहा था, इसीलिए उसी रात मैं दबे पांव अपने कमरे से बाहर निकली। मैंने देखा तो जो भी पहरेदार थे वह सब गहरी नींद में सो रहे थे। मैं चुपचाप हवेली के अंदर पहुंची, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं किस तरफ जाऊं। मैंने सोचा कि मैंने विनय को जिस कमरे में देखा था वह ऊपर की तरफ था, यानी कि मुझे सीढ़ियों से ऊपर जाना होगा।
सीढ़ियों से ऊपर की तरफ जब मैं गई तो वहाँ और भी कई सारे कमरे थे। अब मुझे किस कमरे में जाना था ये समझ नहीं आ रहा था। थोड़ी ही देर के बाद मुझे बगल के एक कमरे से कुछ आवाज़ें सुनाई दी। मैंने सोचा कि मैं एक बार झांक कर देखती हूँ और जब मैंने उस कमरे में झांका तो मेरे ऊपर तो बिजली ही गिर गई। उस कमरे में मेरे पति एक दूसरी औरत के साथ बैठे हुए थे और वह उसे अपने हाथों से खाना खिला रहे थे और वह औरत अपने साज श्रृंगार में बहुत व्यस्त थी। ये देखकर तो मेरी आंखों से ढेर सारे आंसू झरझर गिरने लगे। अब मुझे अच्छे से समझ आ गया था कि अब तक मेरा पति मेरे करीब क्यों नहीं आ रहा था। इसका मतलब मेरे पति ने दूसरी शादी कर ली थी। मैं तुरंत ही दौड़कर वापस अपने कमरे में आ गई और उस पूरी रात मैं फूट फूट कर रोती रही। विनय ने मेरे साथ धोखा किया था। अगर उन्हें एक औरत की इतनी ही जल्दी थी तो फिर वह मुझे पहले ही विदा करवा कर ले जाते। फिर मुझे समझ आने लगा कि शायद इतने साल मैं तो यहाँ रही नहीं और विनय तो अच्छे कॉलेज से पढ़े लिखे हैं। शायद जब ये कॉलेज पढ़ने गए होंगे तो वहीं पर इन्हें ये औरत पसंद आ गई होगी और बस ये इसे यहाँ ब्याह कर ले आए होंगे। लेकिन क्या मेरे माँ बापू को इस सब के बारे में पता था या फिर विनय और उनके घर वालों ने मेरे माँ बाप को भी धोखा दिया? यही सब सोचते हुए पूरी रात निकल गई। लेकिन मैंने ये फैसला कर लिया था कि अब मैं यहाँ नहीं रुकूंगी, क्योंकि मैं एक दूसरी औरत बनकर पूरी ज़िंदगी नहीं बिता सकती थी। इसीलिए अगले दिन मैं हवेली में अपने सास ससुर से ये कहने के लिए गई कि अब मैं उनके बेटे के साथ नहीं रह सकती, क्योंकि ना सिर्फ उनके बेटे ने बल्कि उन्होंने भी मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। पर मुझे नहीं पता था कि अभी आगे जो भी होने वाला है उससे तो मेरे होश ही उड़ जाएंगे। मैं जैसे ही दरवाजे पर पहुंची तभी मेरे कानों में मेरे ससुर जी की आवाज़ पड़ी। वह मेरे पति पर बुरी तरह से चिल्ला रहे थे और मेरे पति चुपचाप एक जगह पर बैठे हुए थे। मेरे ससुर जी मेरे पति से कहने लगे कि अगर तुमने हमें इस घर का वारिस नहीं दिया तो इसका तुम्हें बहुत बुरा अंजाम भुगतना पड़ेगा। लेकिन मेरे पति कहने लगे कि मैं वह सब नहीं कर सकता जो आप मुझसे चाहते हैं, क्योंकि मैं अपनी पत्नी स्नेहा से बहुत प्यार करता हूँ। अपने पति के मुंह से ये सुनकर तो एक बार फिर से मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मेरे पति विनय ने कहा कि वह स्नेहा के अलावा कभी भी किसी औरत के बारे में सोचना भी नहीं चाहते। लेकिन तभी मेरी सौतन मेरे पति से बोली कि लेकिन मुझे जब इस बात से कोई दिक्कत नहीं है कि आप किसी दूसरी औरत के साथ अपना वंश बढ़ाएं, तो फिर आपको इस सबसे क्या दिक्कत है। इस पर मेरे ससुर जी बड़े ही फक्र के साथ बोले, देखा जब बहू को कोई दिक्कत नहीं तो फिर तू अपनी ये ज़िद क्यों नहीं छोड़ देता, तेरी अकल पर ये मिट्टी क्यों पड़ी हुई है। इतने में ही मेरे पति के बड़े भाई कहने लगे, पिताजी मुझे नहीं लगता कि इससे कुछ हो पाएगा, आप कहें तो मैं।
उनके इतना कहते ही मेरे ससुर जी उन पर चिल्लाने लगे, कहने लगे कि अगर तू ही इस काबिल होता तो मुझे उस गरीब लड़की को विनय के गले क्यों बांधना पड़ता। तेरी शादी को दस साल हो गए, लेकिन आज तक तूने एक बकरी का बच्चा तक नहीं दे पाया, इंसान का बच्चा तो दूर की बात है। इसलिए अपना मुंह बंद कर और चुपचाप यहाँ से निकल जा। उन सब की बातें मुझे हैरानगी से भर रही थी, आखिर ये सब हो क्या रहा था। इसके बाद मेरे ससुर जी ने कहा कि मुझे हर हाल में अपना वंश बढ़ाना है, फिर चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। या तो तुम मेरा काम करो और नहीं तो मैं फिर खुद जाऊंगा। मैंने जब अपने ससुर के मुंह से ये बात सुनी तो मेरे होश उड़ गए। तभी मुझे लगा कि शायद उस तरफ कोई आ रहा है। डर की वजह से मैं तुरंत वापस अपने कमरे में पहुंच गई। अब तो मुझे और भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब यहाँ हो क्या रहा है। डर के मारे मैं अपने बिस्तर में दुबक गई। मुझे अपने माँ बापू की बहुत याद आ रही थी। उन्होंने मुझे कैसे घर में ब्याह दिया, यहाँ पर तो किसी की कोई मान मर्यादा ही नहीं है। यही सब मैं सोच रही थी कि तभी बहुत तेज गड़गड़ाहट के साथ बाहर पानी बरसने लगा। मैंने अपने कमरे का दरवाज़ा अच्छे से बंद कर लिया और चुपचाप लेट गई। आधी रात के करीब मेरे कमरे का दरवाज़ा अचानक से खुला, जिससे मैं बुरी तरह से डर गई। और जब मैंने बिजली की चमक में सामने खड़े हुए शख्स को देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वह और कोई नहीं बल्कि मेरे ससुर जी थे। और उस वक्त उनकी जो हालत थी उसे देख मैं शर्मिंदा हो गई, क्योंकि उन्हें देखकर साफ पता चल रहा था कि वह किस इरादे से मेरे कमरे में आए हैं। और फिर उन्होंने वही करना शुरू किया जिसके लिए वह विनय से कह रहे थे। उस वक्त उनके ऊपर हैवान सवार था। मैंने उनसे कई बार मिन्नतें की कि मैं आपकी बहू हूँ, आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं, लेकिन उन्हें तो जैसे इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। मेरा रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन वहाँ कोई नहीं था जो मेरी चीखों को सुनता। मैंने भी पूरी तरह से अब उम्मीद छोड़ दी थी कि अब मैं बच पाऊँगी। इससे पहले कि मेरी ज़िंदगी ख़राब होती कि तभी किसी ने मेरे ससुर जी को कस कर खींच कर दूर किया और उन्हें एक ज़ोरदार धक्का दिया। जब मैंने नज़र उठाकर देखा तो मेरे सामने और कोई नहीं बल्कि विनय ही थे। उन्हें देखकर मेरी सांस में सांस आई। विनय अपने पिता को घसीटते हुए कमरे से बाहर ले गए और उन्होंने कमरे का दरवाज़ा अच्छे से बंद कर लिया। विनय भी अपना सर पकड़कर मेरे पास ही बैठ गए। उन्होंने मुझे साड़ी से अच्छे से ढका। मैंने रो रो कर उनसे पूछा कि आखिर उन्होंने मेरे साथ ये क्यों किया, जब मैं उन्हें पसंद ही नहीं थी और उन्होंने दूसरी शादी कर रखी थी तो वह मुझे विदा करा कर अपने घर क्यों लेकर आए।
उन्होंने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा आखिर क्यों किया? इस पर विनय ने कहा कि तुम्हारे साथ धोखा मैंने नहीं किया, बल्कि धोखा तो हम दोनों के साथ हमारी किस्मत ने किया है। मैंने उन्हें हैरानी से देखा। उसके बाद विनय ने बताया कि दरअसल वह मेरे पति नहीं हैं। उनकी इस बात ने मुझे हैरान कर दिया। उन्होंने कहा कि तुम्हारी शादी जिस लड़के से बचपन में हुई थी, उन लोगों की दहेज की मांग काफ़ी ज़्यादा थी, जिसे तुम्हारे पिताजी पूरी नहीं कर पाए। इस वजह से उन लोगों ने तुम्हें विदा करने से मना कर दिया। और इधर मेरे घर में मेरे बड़े भाई को काफ़ी सालों से कोई भी बच्चा नहीं हुआ है और मेरी शादी को भी तीन साल हो चुके हैं, पर मेरी बीवी में कमी है, जिस वजह से वह भी मेरे वंश को आगे नहीं बढ़ा सकती। इसीलिए मेरे पिताजी एक ऐसी लड़की की तलाश करने लगे जो गरीब हो और जिससे वह सिर्फ अपना वंश बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकें। तुम्हारे पिता ने तुम्हारे ससुराल वालों की ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए मेरे पिता से बहुत कर्जा ले लिया। उसके बावजूद भी तुम्हारे ससुराल वालों ने किसी दूसरी पैसे वाली लड़की से अपने बेटे को ब्याह दिया और इधर जो कर्जा तुम्हारे पिता ने मेरे पिता से लिया था उसे वह अब चुका नहीं पा रहे थे, तो उसके बदले में मेरे पिता ने तुम्हारा सौदा कर लिया और तुम्हारे पिता भी मजबूर होकर इस सौदे के लिए मान गए। लेकिन शायद तुम्हारे माँ बाप इस सबसे बहुत शर्मिंदा होंगे, इस वजह से उन्होंने तुम्हें सच नहीं बताया और उन्होंने तुमसे यही कहा कि तुम्हें तुम्हारा पति लेने आ रहा है। तुम मुझसे पूछती थी ना कि मैं कभी तुम्हारे करीब क्यों नहीं आता, तो उसकी वजह यही थी क्योंकि मैं चाह कर भी बाकी सबकी तरह तुम्हारे साथ धोखा नहीं कर सकता था। लेकिन आज मेरे पिता ने सारी हदें पार कर दी। वह अपने वंश को बढ़ाने के लिए इस कदर गिर गए कि वह इतना घटिया काम करने पर उतारू हो गए। अब तक बाहर बारिश रुक चुकी थी और सवेरा हो चुका था। मैंने अपने सारे कपड़े बक्से में रखे। जब मैं वहाँ से चलने लगी तो विनय ने मुझसे कहा कि तुम कहाँ जा रही हो? मैंने कहा कि मैं वापस अपने घर जा रही हूँ, मैं यहाँ नहीं रह सकती। विनय ने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगे, मीना तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। मैंने कहा, जब आपका और मेरा कोई रिश्ता ही नहीं है तो फिर मैं यहाँ रुक कर क्या करूँ? मेरा इतना कहना था कि विनय ने तुरंत ही मेरी मांग में सिंदूर भर दिया। मुझे यकीन नहीं हुआ कि विनय ऐसा भी कुछ कर सकते हैं। उन्होंने कहा, मैं अपनी पहली पत्नी से बहुत प्रेम करता था, लेकिन उसे मेरी जरा सी भी परवाह नहीं। उसने कभी मेरे प्रेम की कदर नहीं की। उसे सिर्फ धन दौलत, सजना संवरना, बस इससे ही मतलब है। उसने मुझसे शादी ही इसीलिए की ताकि वह ऐशो आराम की जिंदगी जी सके। उसने कभी मेरी भावनाओं, मेरी इच्छाओं को ना जानने की कोशिश की, ना ही ये कभी जाना कि मेरी किस चीज़ में रुचि है या नहीं। यहाँ तक कि मेरे घर वालों ने भी मेरी इच्छाओं को कभी मान नहीं दिया। तुम वह पहली इंसान थी जिसने मेरी पसंद नापसंद को जाना और उसे महत्व दिया। तुम्हारे साथ बिताए हुए पलों में जो सुकून मुझे मिला है वह आज तक कभी नहीं मिला। इसलिए मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। विनय का इतना कहना था कि मैं फूट फूट कर रोने लगी और मैंने उन्हें गले से लगा लिया। इसके बाद विनय ने अपने परिवार को फैसला सुना दिया कि वह अपनी पहली पत्नी को तलाक दे रहे हैं और मुझसे शादी करके वह शहर में जाकर बस जाएंगे। पहले तो उनके परिवार ने इस सब का विरोध किया, लेकिन विनय ने किसी की भी नहीं सुनी और विनय शहर चले आए, जहां पर विनय के नाम पर पहले से ही जो मकान था वहां हमने रहना शुरू कर दिया और हम फिर एक खुशहाल जीवन बिताने लगे। तो दोस्तों, आपको मेरे द्वारा लिखी हुई ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें। साथ ही अगर आप चाहें तो मुझे सुपर thanks भी खरीद कर दे सकते हैं। सुपर thanks का ऑप्शन आपको इस वीडियो के नीचे दिए हुए सभी ऑप्शंस में दिख जाएगा, जो कि हार्ट शेप में बने हुए डॉलर के साइन के तौर पर है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि आगे भी मैं आपको ऐसी ही अच्छी कहानियाँ सुनाती रहूँ। Thank you.